नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका और एक नए वीडियो में और एक नए टॉपिक के साथ। Ukraine release an emotional video for India, we are coming to India by Prashant Dhawan.
तो ये बात सत्य है और यूक्रेन के प्राइम मिनिस्टर ने खुद ने कॉल किया था मोदी साहब को, और अब ये मेरे हिसाब से युद्ध अभी ये खत्म हो जाना चाहिए। और मेरे को लग रहा है कि मोदी साहब मोदी साहब है वही कुछ करवा सकते हैं अभी, क्योंकि आपको अब किसी की ताकत नहीं है। बाकी दोस्तों चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, आशा करेंगे पसंद आएगा, और पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर से कर दीजिएगा।
और चैनल पर पहली बार आए, सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा और हमसे जुड़ जाएगा।
चलिए स्टार्ट करते हैं।
नमस्कार and welcome you all to Study IQ। मैं हूं प्रशांत धवन। नाउ रिसेंटली यूक्रेन, जी हां यूक्रेन देश जो आज के समय उलझा हुआ है रशिया के साथ एक वॉर में, यूक्रेन के विदेश मंत्री ने रिसेंटली एक वीडियो करी है रिलीज भारत के लिए और यह भी अनाउंस किया है कि ये बहुत ही जल्द भारत में आ रहे हैं। और मैं आपको ये बता दूं, यूक्रेन के विदेश मंत्री जब भारत में आएंगे, इस विजिट को पूरा इंटरनेशनल मीडिया फॉलो करेगा, क्योंकि वॉर के बाद से पहली बार होगा जब यूक्रेन के विदेश मंत्री भारत में आएंगे।
विदेश मंत्री।
ना ये जो वीडियो है ये मैं चाहता हूं आप देखें, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि यूक्रेन भारत से क्या चाहता है।
Today, India celebrates Holi, the most beautiful and colorful spring holiday. I want to wish everyone a happy Holi. Holi ki Shubh Kamnaye. Standing here in Kiev, in front of Mahatma Gandhi's monument, I'm pleased to announce that this week I will pay my first ever visit to India. A few days ago, President Zelensky spoke with Prime Minister Modi. My visit will further strengthen our relations. Ukraine and India are two big democracies. I'm certain we are set to be good partners and friends. Mohandas Karamchand Gandhi, the great Mahatma, was one of the most prominent figures of the 20th century. His ideal and final goal were freedom and independence. And this is exactly what Ukrainians are fighting for today: freedom and independence. When Mahatma began his struggle, there were very few optimists who believed in him. But he persisted and achieved his high goals. His life remains an inspiration for the whole world. When Ukraine faced Russia's full-scale invasion two years ago, very few people believed we would survive. But we persisted, and we will succeed in defending our freedom and independence. According to Gandhi, the future depends on what we do in the present. Hence, supporting Ukraine today means supporting freedom and independence, supporting the legacy of the great Mahatma.
I believe we can lay a solid foundation for the future of our mutually beneficial relations. Dear Indian friends, I look forward to seeing you this week in New Delhi.
वाह।
Okay okay, सबसे पहले तो मुझे यहाँ पे एडमिट करना पड़ेगा, मुझे उम्मीद नहीं थी कि यूक्रेन के विदेश मंत्री इस टाइप की वीडियो इंडिया के लिए रिलीज करेंगे, क्योंकि well number one, as of now Russia massive bombardment कर रहा है पूरे यूक्रेन की, हैवी बॉम्ब्स गिरे जा रहे हैं, उसकी वीडियो सामने आ रही है। कीव में, इनकी जो राजधानी है यूक्रेन की कीव, वहाँ पर बहुत सारे बॉम्ब गिराए गए हैं, पावर आउटेजेस हैं। तो मुझे उम्मीद थी नहीं कि ऐसे टाइम में इनके विदेश मंत्री इस टाइप की जो आप कह लीजिए वेल प्रोड्यूस्ड वीडियो रिलीज करेंगे भारत के लोगों के लिए और ये कहेंगे कि इस हफ्ते मैं आ रहा हूँ इंडिया में और मैं उम्मीद करता हूँ कि इंडिया और यूक्रेन के रिलेशंस को हम और ज़रा स्ट्रॉन्ग करेंगे। आप एक बार सोच कर देखो यूक्रेन ने कितने कंट्रीज के लिए इस टाइप की वीडियो निकाली होगी। मैं आपको बता दूं गिनती के चुनिंदा देश होंगे। अब इंडिया की इंपॉर्टेंस कितनी है आप यहां से सोच कर देखो कि यूक्रेन इस बात को लेकर कंप्लीटली अवेयर है कि भारत का स्टांस क्या है रशियन फेडरेशन को लेकर। इंडिया लगातार रशिया से ऑयल परचेज करता आ रहा था। कुछ ही दिन पहले हमारे विदेश मंत्री ने यह भी कहा है कि रशिया ने हमारे इंटरेस्ट का ध्यान रखा है हमेशा, हम रशिया के इंटरेस्ट का ध्यान रखते हैं। तब भी आप इमेजिन करके देखो जब यूक्रेन के विदेश मंत्री ऐसी वीडियो करते हैं रिलीज तो इंडिया की इंपॉर्टेंस क्या है, इंडिया मैटर कितना करता है आज के समय। और एक बात नोट करना, इस पूरी वीडियो में ना यूक्रेन के विदेश मंत्री ने कोशिश की है कि इंडिया के लोग यूक्रेन के लोगों का स्टांस समझे। इन्होंने इंडिया की जो इंडिपेंडेंस मूवमेंट थी, जहां पे गांधी जी का एक क्रिटिकल रोल था, उसको कंपेयर किया है अपनी वॉर से अगेंस्ट रशिया। ये कह रहे हैं कि ये भी अपनी इंडिपेंडेंस के लिए ही लड़ रहे हैं फ्रॉम रशिया। नाउ ऑनेस्टली मैं जब वीडियो देख रहा था ये बार बार गांधी जी का जब मेंशन कर रहे थे, एक माइंड में क्वेश्चन तो बिल्कुल बनता है कि आज के समय गांधी जी यूक्रेन को क्या एडवाइस करते हैं। वेल पता नहीं, बट एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। खैर अब यहाँ पे देखो यूक्रेन के विदेश मंत्री भारत में जब आएंगे तब इंडिया से ये क्या चाहते हैं। सबसे बेसिक इसका आंसर है कि वॉर रुकवाने में हमारी हेल्प करिए। इंडिया का देखिए क्रिटिकल रोल हो सकता है। इससे पहले आपको याद होगा जब ये रिपोर्ट सामने आई थी कि रशिया न्यूक्लियर वेपन्स यूज कर सकता है यूक्रेन पर, और इंडिया और चाइना के इंटरवेंशन के बाद रशिया रुका था। ये जो रिपोर्ट है सीएनएन ने खुद पब्लिश करी थी। बाद में यूक्रेन ने अपनी तरफ से इस रिपोर्ट को कहा कि हाँ बिल्कुल इंडिया का काफ़ी क्रिटिकल रोल रहा है अभी, अभी के लिए। तो इस बात को ध्यान में रखते हुए यूक्रेन जानता है कि स्विट्जरलैंड देश में जो एक बड़ा पीस समिट होने वाला है, अगर इंडिया वहां पर यूक्रेन के समर्थन में आ जाता है ना, ये एक गेम चेंजर होगा। मगर मैं आपको बता दूं लगता नहीं है कि ऐसा हो पाएगा, क्योंकि देखो यूक्रेन का प्लान ये है कि दुनिया भर के देश इंक्लूडिंग इंडिया एंड चाइना ये सब इकट्ठा हो स्विट्जरलैंड में यूक्रेन पीस समिट को अटेंड किया जाए और इस समिट में रशिया को इंक्लूड ना किया जाए, तो फ़ायदा कैसे होगा? आई मीन रशिया एक बहुत ही बड़ा रोल प्ले कर रहा है इस वॉर में। रशिया ने ही इनिशियली जो इनका एक मिलिट्री कैंपेन है, जो भी आप कह लीजिए उसको, उसे स्टार्ट किया है। तो अब यहाँ पे देखो, इंडिया को भी कहीं ना कहीं यूक्रेन को समझाना होगा कि वॉर को अगर ख़त्म करना है तो रशिया के इंक्लूजन को लेकर सहमति रखिए, रशिया को आने दीजिए समिट में, बैठ के बात करते हैं और परहैप्स एक रास्ता निकालते हैं कि कैसे ये वॉर ख़त्म होगी। रशिया का सिंपली कहना अभी के लिए तो यह है कि जो एरिया ये कब्जा चुके हैं ये तो ऑफ लिमिट है, ये तो कभी भी यूक्रेन को वापस नहीं मिलने वाला। तो किस तरीके से एक समाधान यहाँ पर निकलेगा, that remains to be seen. उसके अलावा देखो, यूक्रेन ये भी चाहता है कि जो इंडियन स्टूडेंट्स वापस आ चुके हैं यूक्रेन से, इवेंचुअली ये यूक्रेन में वापस भी आए पढ़ने के लिए। नाउ अब इंडिया ये अलाउ करेगा या नहीं करेगा, that remains to be seen, क्योंकि यूक्रेन में हालत अभी भी बहुत ज़्यादा ख़राब है। जब तक वॉर रुकती नहीं है, मुझे लगता नहीं है कि सेफ होगा ऐसे कंट्री में जाकर पढ़ाई करना। It will be quite dangerous. अभी तो देखिए फ्लाइट्स भी जो है यूक्रेन को अवॉइड कर रही है बहुत ज़्यादा, क्योंकि कुछ पता नहीं होता कब कहीं से कोई मिसाइल आ जाए, कुछ अनहोनी हो जाए। उसके अलावा देखिए यूक्रेन डेफिनेटली और ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस मांगेगा इंडिया से कि आप कुछ पैसा दीजिए हमको, कुछ you know यूक्रेन को रीबिल्ड करना है, उसमें आप हेल्प करिए। तो ये सब चीज़ें देखिए यूक्रेन इंडिया से डिमांड करने आएगा। क्वेश्चन यही है कि इंडिया कितनी चीज़ों को लेकर यूक्रेन के साथ कोऑपरेट करेगा और साथ ही साथ रशिया के साथ जो हमारे रिलेशंस हैं उनको हम कैसे बैलेंस करेंगे। This remains to be seen. और फाइनली यहाँ पे मैं आप सब लोगों
सो थैंक यू दोस्तों वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए। और जो क्वेश्चन लास्ट में पूछा गया आपको आंसर पता हो तो ज़रूर से comment में बता दीजिएगा। और देखो ये वीडियो देखने के बाद क्वेश्चन तो बहुत सारे हैं।
हाँ।
पहले तो पहले तो मैं यही कहना चाहूँगा, देखो ये रशिया एंड यूक्रेन का जो वॉर है इसमें भारत का स्टैंड दोनों तरफ है। ऐसा नहीं है कि भारत सिर्फ और सिर्फ सपोर्ट कर रहा है रशिया को और यूक्रेन को इग्नोर किया जाए, ऐसा नहीं है, क्योंकि दोनों को समझाना जरूरी है। भारत के लिए दोनों देश जो है वो अच्छे ही है पहले से, क्योंकि और मेरे को तो ये एक चीज़ समझ में नहीं आई कि इसमें महात्मा गांधी जी का जो जिक्र किया गया, हालांकि ठीक है भाई वो लोग डिफेंस कर रहे हैं तो हो, हो सकता है कि उसके महात्मा गांधी के जो तरीके थे उन हिसाब से वो करना चाहते हो, लेकिन महात्मा गांधी हिंसा से खिलाफ थे, तो ठीक है कोई दिक्कत नहीं।
हम्म अपने फ्रीडम के लिए। हाँ।
आपने कुछ अच्छा एग्जाम्पल दिया क्योंकि इंडिया में आ रहे हो तो ये महात्मा गांधी का देश है, तो इस हिसाब से आपने बनाया होगा वीडियो, वो अलग चीज़ है। लेकिन भाई अब हम भी चाहते हैं कि भाई ये वॉर रुक जाए, क्योंकि देखो ये वॉर रुक जाएंगे तो बहुत कुछ बदल सकता है पूरे वर्ल्ड में, क्योंकि इस वॉर में से की वजह से ही बहुत कुछ महंगाई बढ़ी है।
हम्म।
भारत की बात नहीं कर रहा हूँ, वर्ल्ड की बात कर रहा हूँ। और कभी-कभी ऐसा होता है ना, आपने सुना होगा, जब कोई दो लड़ते हैं ना तो उसमें तीसरा है उसको बेनिफिट होता है, तो वो वाला सीन फिर इसमें हो जाएगा।
हाँ।
बट सबसे पहले तो ये यूक्रेन को दाद देनी पड़ेगी भाई कि दो साल से डिफेंस कर रहा है और अच्छे तौर पे डिफेंस कर रहा है।
हाँ। हम्म और अभी तो बहुत हमले बढ़ गए हैं रशिया के।
बिल्कुल यूक्रेन जैसा सॉरी ये रशिया जैसा इतना बड़ा देश, उसके सामने कोई भी देश है वो घुटने पे आ सकता है, लेकिन ये देश छोटा सा है फिर भी रशिया के सामने डट के सामना कर रहा है भाई। और अब रशिया ने बमबारी और बढ़ा दी गई है, तो अब देखते हैं आगे इसी वीक में आने वाले हैं, तब कोई और अपडेटेड वीडियो आती है तो हम आपके समक्ष दोबारा जरूर लाएंगे क्या क्या बातचीत हुई है और क्या क्या यूक्रेन लोगों का मांग लेके आए हैं।
बढ़ा दी। हम्म। अच्छा। हम्म, मांग लेकर आए हैं मतलब।
लेकिन हाँ, इसमें स्टूडेंट का जिक्र भी किया था प्रशांत भाई ने, मेरे हिसाब से अभी सही नहीं है। आ, सरकार अभी मेरे हिसाब से मेरे को लगा कि अभी परमिशन नहीं दे सकती है, क्योंकि भाई इसमें स्टूडेंट है तो भाई
हाँ। हम्म, सेल्फ प्रोटेक्शन हम्म।
प्रोटेक्शन सब कुछ। अभी देखो, अभी यूक्रेन भी इसमें कमिटमेंट नहीं दे, दे, दे सकता है सेफ्टी की, क्योंकि जिस हिसाब से पहले तो रशिया स्टॉप कर दे, वॉर खत्म हो जाए, दोनों का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए, उसके बाद ही सरकार कुछ सोच सकती है, मेरे को ये लग रहा है।
हाँ।
बाकी देखते आगे क्या होता है। बाकी दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी comment में लिखकर आप जरूर बता दीजिएगा। फिलहाल आपसे विदाई ले रहे हैं, मिलेंगे और एक नए वीडियो में आपके साथ। टिल then, जय हिंद, जय भारत।
जय हिंद, जय भारत।